कैसे भाई सभी लोग बढ़िया है। तो साथियों, मीटिंग हम रोज करते हैं TBT. तो TBT का मेन मकसद तीन चीज़ों के ऊपर फोकस रहता है। कौन सी? आज हम कौन सा काम करने जा रहे हैं, ठीक है। दूसरी बात, इस काम को करने में हमें क्या हैजार्ड्स यानी कि क्या खतरे आएंगे, और तीसरी बात, इससे हमें कैसे बचना है। इन तीन चीज़ों के ऊपर फोकस रहता है। तो आज हम जो काम करने जा रहे हैं work at height, हम ऊंचाई का ही काम कर रहे हैं अभी, प्रैक्टिस हमारी ऊंचाई का, का काम कर रेगुलर बेसिस पे हमारा काम चल रहा है, ठीक है। तो work at height के लिए हमें work at height क्या है पहले एग्जैक्टली पहले तो ये समझते हैं। work at height यानी कि जमीन लेवल से कोई भी काम 1.8 मीटर के ऊपर जब भी हम कोई काम करते हैं उसे work at height बोलते हैं। अब ये कहाँ पे मेंशन है work at height? तो ये चीज है, ये मेंशन है ओसा स्टैंडर्ड में, according to OSHA standard. OSHA standard में ये चीज मेंशन है कि जब भी कोई आदमी 1.8 ऊपर मीटर के ऊपर काम करेगा तो वो हाइट वर्क में कंसिडर किया जाएगा। लेकिन एक चीज बता दूं मैं, इसका रूल्स पहले ही बन चुका है, work at height का रूल्स पहले ही इससे पहले मेंशन हो चुका है। ये चीज हुई है factory act 1914 8 session number 32 rule number C में ये चीज मेंशन हुई है कि जब भी आदमी कोई ऊपर काम करने जाता है तो वहां पे कुछ ना कुछ गिरने के चांसेस है, तो उसको ऊपर जो भी है प्रिकॉशन लेना जरूरी होता है। अगर हम वो प्रिकॉशन नहीं लेते हैं तो वो कानून का उल्लंघन करते हैं, ठीक है। तो ये समझ में आ गया work at height क्या है। अब कई लोग 2 मीटर भी बोलते हैं, मैं आपको बता दूं एग्जैक्ट, अभी ये भी चीज आपको क्लियर करा दूं, 2 मीटर जो बोलते हैं वो यूएसए स्टैंडर्ड है, ठीक है। तो हम यहाँ एग्जैक्टली जो मानते हैं ओसा स्टैंडर्ड, तो इसलिए 1.8 मीटर बेटर, 1.8 मीटर ज्यादातर लोग 1.8 मीटर ही कंसीडर करते हैं, ठीक है। अब इसमें हम काम को करने के लिए क्या-क्या हजार्ड्स आएंगे, उन हजार्ड्स से हमें कैसे बचना है, ये चीजों के ऊपर हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हजार्ड्स की बात करें तो आप लोग भाई इतने दिन से काम कर रहे हैं, बताओ क्या हजार्ड्स का सामना करना पड़ता है। आप जब ऊंचाई पर काम करने जाते हो तो आपको क्या हजार्ड्स का सामना करना पड़ सकता है, बताओ एक आध। हाँ, स्लीपिंग, ट्रिपिंग, वेरी गुड। तो ऐसे ही मैं सबसे पहले बात करूंगा हजार्ड्स की बात करेंगे, फॉलिंग ऑफ, फॉलिंग का गिरने का चांसेस, कोई आदमी गिर सकता है, फॉलिंग ऑफ मटेरियल, मटेरियल गिर सकता है। तीसरी बात, इनप्रॉपर एक्सेस, चढ़ने उतरने का रास्ता सही नहीं होना। चौथी बात, वर्टिकल डिस्टेंस, यानी कि जैसे जैसे हाइट बढ़ती जाएगी कोई भी काम करने की, वैसे वैसे सिविरिटी ऑफ रिस्क, यानी कि ज़्यादा ज़्यादा उसमें रिस्क बढ़ती जाएगी। चौथी बात, मैं नेक्स्ट ऐसे बात करूंगा लेडर पे, लेडर पे चढ़ना वो एक खतरा है, लेडर सही तरीके का यूज नहीं करना खतरा है। इसका फोल्डिंग प्रॉपर तरीके का, अगर कोई इसका फोल्डिंग आप जो यूज कर रहे हैं वो सेटिस्फाई ओके, अगर ओके का टैग नहीं लगा, ग्रीन कलर का टैग नहीं है उसमें, तो वो भी एक खतरा है। अगर मान लीजिए कोई स्काफोल्ड आप यूज़ कर रहे हैं, उसका कोई पार्ट मिसिंग है तो वो एक खतरा है। सबसे में इम्पोर्टेंट बात है वेदर कंडीशन, यानी कि मौसम के अनुसार। मौसम भी एक खतरा है ऊंचाई पर काम करने के लिए। जैसे मौसम अचानक से बारिश आ गई, आप ऊंचाई पर काम कर रहे हैं तो ये एक खतरा है। ज़्यादा अचानक से हवा चलने लग गई, खतरा है। ज़्यादा गर्मी होने लग गई, खतरा है। ये खतरे को सामना करना पड़ता है। लूज मटेरियल हाइट के ऊपर रखा है, अनवांटेड लूज मटेरियल, वो एक खतरा है। ऐसे ही ये खतरों को हमें सामना करना पड़ता है। अगर आपने सेफ्टी बेल्ट यूज नहीं कर रहे तो वो एक खतरा है। अब इससे बचना कैसे है, ये तो मैंने खतरे गिनती करा दी आपको। बचना कैसे है, आप प्रिकॉशन हम क्या लेंगे? सबसे पहला प्रिकॉशन की हम बात करेंगे पीटीडब्ल्यू, यानी कि permit to work system. Regular basis पे हम जो काम कर रहे हैं, पीटीडब्ल्यू रोज हम इशू करते हैं उस एरिया का, उस पीटीडब्ल्यू परमिशन में ये चीज़ बताई जाती है कि ये काम करने में क्या-क्या खतरे आएंगे हमें और उनसे कैसे इंश्योर किया जाता है। तो पीटीडब्ल्यू पहले हमारे पास में इंश्योर होना जरूरी है। सेकेंड है फुल बॉडी सेफ्टी हार्नेस, जो हमें रेगुलर बेसिस पे अगर हम काम कर रहे हैं ऊंचाई पर तो वियर करना है, और उसको वियर करने के साथ उसका जो हर एक सेफ्टी, जो उसका जो सेफ्टी बेल्ट का हर एक पार्ट है, जो पार्ट कौन सा, आ, उसका हुक, हुक है, लैंड यार्ड है, या safety belt holding, holding buckle, ये सारी चीज़ें उस पर इंश्योर करके चेक करके हमें सेफ्टी बेल्ट का यूज़ करना है। नेक्स्ट है उस आदमी को पर्टिकुलर training होना चाहिए, जो भी अगर ऊंचाई पर काम कर रहा तो उसको उस work at height की training होना जरूरी है। नेक्स्ट मैं बात करूंगा, जो भी अगर आप टूल्स एंड टेकल यूज कर रहे हैं, जो भी आप टूल्स एंड टेकल हाइट पर यूज कर रहे हैं, उसको लैंड यार्ड से टाई करना जरूर। लैंड यार्ड यानी कि रस्सी से उस टूल को बांधना जरूरी है, वो कभी वो टूल टेकल्स आपके हाथ से गिर सकता है। नेक्स्ट हम प्रिकॉशन की बात करेंगे तो कोई भी मटेरियल आप जब भी आप हाइट पे लेकर जाओगे <clears throat> तो सबसे पहले जरूरी होगा उसमें कि आपको उस मटेरियल को इंश्योर करना है। आपका जो प्लेटफॉर्म है वहाँ पे प्लेटफॉर्म पर जब आप मटेरियल रखोगे उस प्लेटफॉर्म का इंश्योरेंस करना जरूरी है कि आपका वो प्लेटफॉर्म सही तरीके का। तो ये इतने खतरों का सामना हमें करना पड़ता है, इन खतरों के साथ में हमें काम करना पड़ता है जब भी। तो आप जब आप ये इस चीज से को इंश्योर कर ले। और भी इसमें अगर प्रिकॉशन की बात करेंगे तो प्रिकॉशन और ये भी है कि जो भी आदमी काम करे वो ज़्यादा वेटेड आदमी ना हो, वजन वाला ज़्यादा ना हो, उसका नहीं तो पता चले कि वो खुद ही अपना वजन नहीं संभाल पा रहा तो अपना काम का बैलेंस कैसे जमाएगा। तो जो ऐसा व्यक्ति काम करे जो फिट हो, उसके लिए फिटनेस सर्टिफिकेट डॉक्टर का, डॉक्टर से जो भी सेटिस्फाई है हाँ ये फिट है डॉक्टर के लिए, तो वो ऊंचाई पर काम करे। ये प्रिकॉशन के साथ में अगर हम काम करेंगे तो निश्चित तौर पे हमारा अच्छे से काम होगा। और मैंने जो बताया आपको हजार्ड्स, ऐसा जरूरी नहीं कि यही हजार्ड, आप जब आप काम करने जाओगे तो आप भी कुछ जो भी आप काम, जब भी आप काम करो तो उसमें आप अगर दो मिनट सोचोगे, सोचना जरूरी है कि इस काम को मैं करूंगा तो इस काम को करने में मुझे क्या खतरे का सामना करना पड़ सकता है, तो आपको खुद से वो खतरे निकल के आएंगे। जो बताए ये तो है ही सही, लेकिन और भी खतरे इसमें हो सकते हैं। इसलिए कभी भी आप कोई भी जो भी आप काम करो तो उसको इंश्योर कर लें और सभी खतरों से बच के काम करें। तो आप सभी लोगों का मैं आपको शुभकामना देता हूँ आज का दिन की, आज का दिन शुभ हो, सुरक्षित हो। जय सुरक्षा।